दोस्तों आज हम करने वाले हैं आपके समाने प्रबंधन की 50 प्लस कोश्चंस का फास्ट रिवीजन और ये सिट मैंने फास्ट नाम दिया है क्योंकि ये जितने भी कोश्चंस रहेंगे ना आपके वन लाइनर रहेंगे और बहुत अच्छे प्रश्चन है वन लाइनर सीरीज में टाइम ज़्यादा लगता है वही वन लाइनर में अगर हम करेंगे तो आपके कम समय में हम ज़्यादा कोश्चंस को कर पाएंगे इसलिए अगर हम देखे तो इस सीरीज को आप से भी जरूर लाश्ट तक देखें जितने भी कोश्चंस आपको यहाँ पे कराये जाएं और एक से दो बार देखें बहुत यच्छे प्रस्ने हैं एक से दो बार देखने का प्रयास कीजेगा और मनेजमेंट की questions को समझने का प्रयास कीजेगा और management को पढ़िए समझेए क्या कह रहा है क्या पूछा जा रहा है पिर answer कीजे अब आसानी से answer कर पाएंगे पहला question है कि शमान परिश्रमिक जो अधनियम है कब पारित किया गया था शमान परिश्रमिक अधनियम कब पारित किया गया था तो आप शबी को याद रखना है कि 1976 में किया गया था कब किया गया था अगर आपके एकजामे पोच लिया गया कि समान परिश्रमिक कदनियम का पारित किया गया आपको कई option दे दिये गे वर्ष के तो आपको याद रखना है कि 1976 में किया गया ठीक है next question है आपे कि बित्ती प्रबंधन एक बिवसाय की वह संचलाटनक प्रक्रिया है जो कुशल प्रचालनों के लिए आवश्यक बित्त को प्राप्त करने तथा प्रभावशिल धंग से उप्योग करने है तो उत्तरदाई होता है यह जो कथन है आपके किसका कथन है बहुत अच्छा प्रशन है आपके इस प्रशन को जरूर आपसे भी दान रखेगा कि बित्ती प्रबंधन एक बिवसाय की वह संचलनाटमक प्रक्रिया है जो कुशल प अगला प्रशन है कि किसी का आत्मी विश्वास जागरित करना क्या कहलाता है किसी का आत्मी विश्वास जागरित करना अगर आप किसी भी वेक्ति के अगर आप देखे कि इसके आत्मी विश्वास को जागरित कर रहे है उसको एक तरह से क्या कर रहे है पेरित कर रहे है किस दोहरा लेखा प्रणाली किस प्रकार की पद्धती है तो यह है आपके बैग्यानिक पद्धती लेखांकन की दोहरा लेखा प्रणाली किस प्रकार की पद्धती है तो यह पद्धती है आपके बैग्यानिक पद्धती याद रखिए का आप सभी कौन सी पद्धती होती है यह ह अगला प्रश्टी की बिक्रेटा की सूची में एक बस्तु के बारे में विशिष्ट विब्रण क्या कहलाता है। जो लक्षे हैं, इनकी प्राप्ती के लिए किसका निर्माड अवश्यक होता है तो संगठन का निर्माड अवश्यक होता है संगठन का निर्माड अवश्यक होता है आपके जो नियोजन द्वारा निर्धारित लक्ष की प्राप्ती के लिए ठीक है? क्या हो जाएगा आपका? शंगठन का निरुमान करना अवश्यक होता है अगला प्रशन है कि वित्ती विबरण और बही खाते जो होते हैं ये मुख्य रूप से किस्से संबंद रखते हैं तो बित्ती विबरन और बही खाते मुख रूपशे वित्ती लेखांकन से किसे संबंद रखते हैं तो आप शबी को याद रखना है कि बित्ती लेखांकन से संबंद रखते हैं अगला प्रशन है कि किसी बैक्ति को उत्पाद विक्रे करवाने के लिए दिया गया जो धन होता है क्या कहलाता है जैसे कि आप समझेगा इस प्रशन को अगर आप प्रशन को समझेंगे क्या कह रहा है प्रशन है कि किसी बैक्ति को उत्पाद को कोई आपका product है example कुछ भी आप लेख सकते है कोई आपका product है अगर आप किसी बैक्ति को बोलते हैं कि इस product को आप सिल कराईए हम इतना आपको क्या देंगे इतना हम आपको इसमें commission देंगे यही तो आपका answer है किसी बैक्ति को उत्पाद विक्रे करवाने के लिए दिया गया धन क्या कहलाता है तो आप सभी को पता है commission कहलाता है यही आप से पूछा गया था अगला प्रशन है कि कार्मिक प्रबंधन किसका नया रूप है कार्मिक प्रबंधन किसका नया रूप है तो मानो शंशाधन प्रबंधन का किसका नया रूप है? मानो शंशाधन प्रबंधन का तो आप सभी का correct है मानो शंशाधन प्रबंधन कार्मिक प्रबंधन अगला प्रशन है कि यदि राजू यदि राजू ने नगद माल बेचा तो प्रविष्टी को कहां पर record किया जाएगा अच्छा प्रश्न है ये दिराजु ने नगद माल बेचा है तो प्रविष्टी को कहां पर record किया जाएगा तो रोकड़ बही में कहां पर किया जाएगा रोकड़ बही में record किया जाएगा आप से बेने correct हैं या पे नगला कोश्चन है कि ध्यान कर्शन या लालच की कला जो बैक्ति में किसी कारिको करने की इक्षायम जिग्याशा उतपन कर दे क्या कहलाएगी अभी पेड़ना कहलाएगी बहुत ही अच्छा प्रश्ण है अभी पेड़ना कहलाएगी लालच की कला जो बैक्ति में किसी कारिको करने की इक्षावा जिग्याशा उतपन कर दे क्या कहलाती है अभी पेड़ना कहलाती है ठीक है नेक्स्ट कोश्चन करने से पहले कुछ इक्स्टर इंफरमिशन है आप सभी के लिए एन अकेडमी के बारे में जहाँ पे आप सभी 21st मरी को यह scholarship test आप सभी टेस्ट देके scholarship जीच सकते हैं देन आपके देखे तो यह 2000 most important questions का आपके लिए test प्रोवाइड हो रहा है unit wise full length test आप सभी इसे join कर सकते हैं MP exams 10 code apply करके देन आपके देखे तो कौन-कौन से batch चल रहे हैं तो यह जनवरी मन्त के batch आप सभी देख सकते हैं विजे पत्वारी के लिए batch आपके start किया गया है and the rapid revision batch आपके लिए चल रहा है जो boiling well है तो यह सभी batch आप एक ही fees पे join कर सकते हैं code apply करके MP exams 10 चले अगला question करते हैं International Public Management Association for HR का संबंध किस प्रबंधन से है आपका इसका संबंध तो आप सभी को याद रखना है कि यह संबंधे थे मानोशंशाधन प्रबंधन से संबंधे थे आपका यह नियूंतम मजदूरी अधनियम कब पारित किया गया था आपके 1948 में किया गया था वर्ष आपको याद रखना है 1948 नियूंतम मजदूरी अधनियम कब पारित किया गया 1948 में किया गया दिन अगला प्रशन है कि यदि किसी दे तिथी को अचानक अवकाश हो जाए तो अगली दे तिथी क्या होगी आसान सब्रशन है बहुत से कुश्चन्स आपको ऐसे मिलते हैं जो आप आसानी से गर उसे रीट करेंगे और आप समझेंगे तो आसानी सेंसर कर सकते हैं दिन अगला कुश्चन है कि बालत किसी कारिको अपनी इक्षा से करता है तो ऐसे कौन सी पेरना होगी तो कौन सी पेरना होगी एक सकारात्मक पेरना होगी एक पॉजिटिविटी दिखेगी आपके दे जो सेवा लेने की जरूरत है इसकी पूरती कौन करेगा इसकी पूरती कौन करेगा मानोश अंशाधन प्रबंधन कौन करेगा मानोश अंशाधन प्रबंधन करेगा आपके तो आप शबी को यही तो यहाँ पर एंसर करना था जनगलाए कि राजनितिक चुनोती मानोश प्र प्रचार के लिए चुनना किस प्रक्रिया का भाग होता है तो ये आपके होता है मार्केटिंग का ठीक है देखते हैं आप बहुत सारे आपके मार्केटिंग है यही तो आपको बताना था है आपके अगला है एक मशीन को खरीदा जाना किस प्रकार का वय है यह आपके पुंजी वय कहलाता है कैसा वय कहलाता है पुंजी बे कहलाता है अगले है नेतरितों का विशेशक सिध्धान्त क्या है आपके नेतरितों का विशेशक सिध्धान्त क्या है तो नेताओं के जन्मजात लक्षण से संबंदे थे आपके नेतरितों के जन्मजात लक्षण से संबंदे थे आपके नेतरितों के जन्मजात लक्षण अभाता रखा जाता है तो यह क्या कहलाता है यह कहलाता है िदर बोंगे किस प्रकार बाटेंगे तो ये समान अनपात में बाटेंगे किस प्रकार बाटेंगे शमान अनपात में इक्वेल रेशियो में बाटेंगे आपके जो पार्टनर्सिप होते हैं जो लाब होगा जो हानी होगा किस प्रकार बाटेंगे तो equal, equal शेर्समान अनपात में बाटे जाएंगे, ठीक है, चलि вмुक्त है, किसके दोरा मानोशनशादन विकास का रिक्रम बनाए जाते हैं, तो यह आपके संग्ठन के दोरा बनाए जाते हैं, किसके दोरा, संग्ठन के दोरा बनाए जाते हैं प्रसिक्षन क्यों महत्य पूर्ण होता है किसी संस्था के लिए प्रसिक्षन क्यों महत्य पूर्ण होता है जिससे कि संगठन का विकास हो संगठन के विकास के लिए प्रसिक्षन क्यों महत्य पूर्ण होता है संगठन के विकास के लिए महत्य पूर्ण होता है यही तो आप स किसか कार्य होता है, विपड़न का कार्य होता है इसको किस नाम से जाना जाता है, तो नगध चकरन के नाम से जाना जाता है आपके, ठीक है, नेक्स्ट है एक नेता द्वारा हर परिष्थिती से उपर उठकर भविश्य के लिए जो कल्पना करने की जो छमता होती है इसका कौन सा गुण दर्शाती है आपके ये दूरदर्शिता को दर्शाती है अगला प्रशन है कि भारती साजेदारी अधिनियम किस वर्ष पारित हुआ था आपक में आपके देखे तो पारित हुआ था ठीक है 1932 में पारित हुआ था नेक्स्ट है आवधिक कर्ज किस प्रकार की देंदारी है आवधिक कर्ज जो है किस प्रकार की देंदारी है तो ये दिर्ग कालीन देंदारी होती है आपके जो आवधिक कर्ज होती है ठीक है नेक्स्ट सामुहिक प्रयास किसके मुख्य विशेषता है, शामुहिक प्रयास किसके मुख्य विशेषता होती है, तो सामुहिक प्रयास एक संग्ठन की होगी न, एक संग्ठन की मुख्य विशेषता होगी आपके सामुहिक प्रयास, ठीक है, आप शबी कराइट है, अगले भविश्य म कि आप इसका answer कर सकते हैं यदि आपको भविश्य में आगे क्या करना है इसका पूर्वे जब आप निर्धारण करेंगे पूर्वे planning बनाएंगे वही तो आपका answer है नियोजन ठीक है भविश्य में क्या करना है इसका पूर्वे निर्धारण क्या कहलाता है तो आपके planning कहलाता है यही तो आपको answer करना था अगला है कि नियोजन का उद्देश निश्चित है या निश्चित नियोजन का उद्देश क्या होता है देखे planning का जो उद्देश होता है वो निश्चित होता है नियोजन का उद्देश्य क्या होता है निश्चीत होता है यह S.O.P का संबंद किस्ते है तो यह मानो शंशाधन प्रबंधन से संबंदे थे आपका किस्ते संबंदे थे तो लूथर गुलिक ने कहा था लूथर गुलिक ने कहा था संब्धन को सत्ता का उक्चारिक धाचा अगला प्रशने है आपका निक्स्ट कि बस्तु या सेवा के उपभोग में इकाई ब्रद्धी करने पर प्राप्त होने वाले लाव को क्या कहा जाता है तो बस्तु या सेवा की सीमान्त उपयोगिता क्या क प्रबंधकों द्वारा सर्वोत्तम विकल्प का चुनाव करना क्या कहलाता है तो प्रबंधक द्वारा जो सर्वोत्तम विकल्प है इसका चुनाव करेंगे तो क्या कहलाएगा निर्ने कहलाएगा किसी कोई आपने प्लान बनाया उस प्लान को अगर आपने देखे कि आगे जो आप प्रबंधक होते हैं या आप खुद हैं तो अगर आप उसको एक तरह से चुनाओ करेंगे सरवत्तम विकल्ब जो सबसे सही रहेगा तो एक तरह सी क्या है कि आपने ये प्लान बनाए ये प्लान आपका सही है तो आप उसमें निर्डे ले लेंगे तो यही तो आपको इंसर करना था ठीक है निर्डे अन उच्छे धिकारियों दोरा नियोजित वेवहार क्या कहलाता है अपचारिक संगठन उच्छा धिकारियों दोरा नियोजित वेवहार क्या कहलाता है तो अपचारिक संगठन कहलाता है आपके तो ये एक तरह से इन्वेंटरी में मिलेगा तो ये एक तरह से इन्वेंटरी में मिलेगा नेक्स्ट है कि नेतित्य की पुरानी विचारधारा नेता की विश्य में क्या कहती है ये तो हमने किया है नेता जन्म लेते ही तयार नहीं किये जाते हैं आपके ठीक है नेतित्य की पुरानी विचारधारा ठीक है आप शबी कहाएं आपे नेक्स्टे विपड़न में किसकी प्रतिक्रिया जो होती है, सबसे महत्यपूर्ण मानी जाती है, तो विपड़न में सबसे महत्यपूर्ण जो होती है, ग्राहक की, कंजूमर, किसी चीज का मार्केटिंग चल रहा है, जब कंजूमर इस पे ध्यान नहीं देगा, तो फिर कहां से कुछ होगा विप्रण में किसके प्रतिक्रिया सबसे महत्यपूर्ण होती है ग्राहक की प्रतिक्रिया सबसे महत्यपूर्ण मानी जाती है अगला है संपत्यों के बेवसाय में किस उद्देश है तो रखा जाता है तो आगम उपारजन है तो किसके लिए आगम उपार्जन हेतु रखा जाता है सम्बत्यों को बेवशाय में ठीक है क्लियर है सबी को चलिए नेक्स्ट है नेक्स्ट कोश्चन है कि एक निश्चीत अवधि में सुनिश्चीत हैं इनका विवेक पूर्ण ढंग से समनवे नियंत्रन किया जाता है क्या कहलाता है अर्थिक नियोजन कहलाता है नेक्स्ट है लोक्षिवायो किस प्रकार की प्रबंधन का रूप माना जा सकता है तो ये आपका मानोवसंशाधन प्रबंधन है आपके किस प्रकार का प्रबंधन है मानोवसंशाधन प्रबंधन है आपके तो ये थे आपके 50 questions जो हमने आज किए अगर आपको ये series वन लाइनर की चाहिए या objective questions की चाहिए तो आप comment करेंगी जरूर बताए हम साथ साथ में दोनों को लेके चलने हैं एक हमारा 3-2-1 question का भी course चल रहा है तो वहाँ से आप objective भी कर सकते हैं जहां से आपको PYQ करने की जूरत नहीं पड़ेगी वैसे भी मैंने आपको 8-10 part आपको करा दिये हैं जहां से आपके देखे तो 200-300 question आपके previous year के general management के हो चुके हैं और आगे भी आपको कराये जा रहे हैं तो आगे next जो information है Tejas 120 days का जो बैच चल रहा है MPPSC claims के 13 January से आपका continuous start हो गया है दर्शन बैच आपका 12 January से चल रहा है दिन आपके देखे तो ये 5 January से आपका बैच चल रहा है December month के बैच आप सभी देख सकते हैं कब से कौन सा बैच श्टार्ट हो रहा है इन सभी बैच को एक ही फीस में आप सभी join कर सकते हैं code क्या apply करना है MP exams 10 code apply कीजे discount लीजे offer का benefit लीजे आप सभी and share कीजे इस वीडियो को अपने सभी friends के साथ जिससे जाद चाद लोगों तो किजान कर पहुँच पाए तो चली मिलते हैं नेक्ट वीडियो में अगर आपने अभी तेक शेनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लिजेगा इन्विल आइकन को प्रिस कर लिजेगा मिलते हैं नेक्ट वीडियो में थैंक यू